हेलो नमस्कार साथियों, मैं आपके लिए BA 1st year के sociology के कुछ Important Question लेके आया हूँ। तो क्वेश्चन है हमारा, सहयोग क्या है, सहयोग का वर्गीकरण प्रस्तुत कीजिए। अथवा में क्वेश्चन दिया हुआ है, सहयोगी प्रक्रिया कैसे कहते हैं, किसी एक सहयोगी प्रक्रिया पर प्रकाश डालिए। अथवा में कह रहा है कि सहयोग से आप क्या समझते हैं, सहयोग की विशेषताएं बताइए तथा सामाजिक जीवन में इसका महत्व स्पष्ट कीजिए। तो आंसर है आपका, सबसे पहले है इसमें सहयोगी प्रक्रिया का अर्थ। थ्री क्वेश्चन दिए हुए हैं इनमें से, तो तीनों क्वेश्चन कवर हो रहे हैं। वे सामाजिक प्रक्रियाएं जो समाज में संगठन उत्पन्न करती हैं, समाज में एकीकरण और सहयोग बढ़ाने में सहायक होती हैं, उन्हें सहयोगी या सहगामी सामाजिक प्रक्रिया कहते हैं। सामाजिक मतलब सहयोगी या सामाजिक प्रक्रिया कैसे कहते हैं कि वे प्रक्रिया मतलब वे सामाजिक प्रक्रिया जो समाज में संगठन उत्पन्न करती हैं, ठीक है ना, या समाज में एकीकरण और सहयोग बढ़ाने में सहायक सहायक होती हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, सहयोगी या सहभागी सामाजिक प्रक्रिया कहते हैं। सरल समाज समाजों में अर्थात मतलब कि ग्रामीण समाजों में सहयोगी सामाजिक प्रक्रियाएं अधिक पाई जाती हैं, ठीक है। इसमें जैसे सहयोग है, समायोजन हो गया आपका, ठीक है, सात्मीकरण, एकीकरण आदि प्रमुख सहयोग क्रियाएं मतलब प्रक्रियाएं हैं। सहयोग का अर्थ एवं परिभाषाएं। सहयोग एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है जो विश्व के सभी समाजों में निरंतर चलती रहती है। सहयोग में सदैव दो या दो से अधिक इकाइयाँ होती हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि सहयोग में क्या, सहयोग में जो होता है वो दो या दो से अधिक इकाइयाँ होती हैं। जब दो या दो से अधिक इकाइयाँ किसी सामान्य लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए एक साथ मिलकर कार्य करती हैं तो उनके द्वारा किए गए इन प्रयासों को सहयोग कहते हैं। मतलब सहयोग का डेफिनेशन याद रखना, सहयोग कैसे कहते हैं कि जब दो या दो से अधिक इकाइयाँ किसी सामान्य लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए एक साथ मिलजुल कर कार्य करती हैं तो उनके द्वारा किए गए इन प्रयासों को क्या कहेंगे हम, सहयोग कहेंगे, ठीक है। दूसरे शब्दों में कह रहा है कि सहयोग एक सहगामी प्रक्रिया है। मतलब सहयोग क्या है, एक सहगामी प्रक्रिया है जिसमें अनेक इकाइयाँ किसी एक लक्ष्य या उद्देश्य को प्राप्त करती हैं। ग्रीन के अनुसार दो या दो से अधिक व्यक्ति कोई कार्य पूरा करने अथवा किसी समान रूप से इच्छित लक्ष्य तक पहुंचने के लिए संयुक्त रूप से मिलकर प्रयत्न करें तो इसे सहयोग कहते हैं। फेयरचाइल्ड के अनुसार सहयोग एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति अथवा समूह अधिक संगठित होकर समान लक्ष्यों की पूर्ति के लिए सम्मिलित प्रयास करते रहते हैं। ये किसने कहा? ये कहा फेयर चाइल्ड ने। अब सहयोग की विशेषताएं देखते हैं हम लोग। तो सहगामी प्रक्रिया के रूप में सहयोग की निम्नलिखित विशेषताओं का उल्लेख किया जा सकता है। तो पहली विशेषता है हमारी सामाजिक अंतःक्रिया का एक प्रधान स्वरूप। समाज में व्यक्ति व्यक्ति के मध्य, ठीक है ना, समाज में व्यक्ति व्यक्ति के मध्य या व्यक्ति समूह के मध्य या समूह समूह के मध्य पारस्परिक संपर्क एवं भावों और विचारों का आदान प्रदान निरंतर चलता रहता है। ये क्या है? हमारा सामाजिक अंतर्क्रिया का एक प्रधान स्वरूप है। सेकंड है हमारा सार्वभौम स्वीकृति। इस स्वरूप को सार्वभौम स्तर पर सामाजिक स्वीकृति प्राप्त है। विश्व के प्रत्येक समाज ने इस प्रक्रिया को जीवंत रूप देने का सतत प्रयास किया है। थर्ड है हमारा सम्मिलित एवं संगठित प्रयत्न की शक्ति। सहयोग सुनने में बड़ा मीठा शब्द लगता है, पर यह होता है बहुत शक्तिशाली। व्यक्तियों अथवा समूहों के संगठित एवं सम्मिलित प्रयास से बड़े बड़े कार्य अथवा लक्ष्य आसानी से पूरे हो जाते हैं। फोर्थ पॉइंट हमारा है एक समान लक्ष्य। यह सम्मिलित शक्ति तब संगठित होती है जब व्यक्तियों अथवा समूहों के समक्ष एक समान लक्ष्य अथवा हित रहता है। एक समान लक्ष्य के बारे में बात कर रहे हैं। इसके बाद है समान लक्ष्य। समान लक्ष्य का बोध व्यक्तियों अथवा सदस्यों को सहयोग करने के लिए प्रेरित करता है। इसमें व्यक्ति स्वेच्छा से भाग लेता है, अपनी इच्छा से भाग लेगा। कार्य पूरा करने अथवा लक्ष्य तक पहुंचने में वह अपनी इच्छा से सहयोग करता है। सिक्स पॉइंट है निरंतर प्रक्रिया। मानव जीवन में सहयोग का क्रम निरंतर चलता रहता है। सेवन पॉइंट हमारा व्यापक हित। व्यापक हित की दृष्टि से सहयोग में भाग लेने वाले व्यक्ति सचेत रहते हैं। इसके बाद सहयोग का वर्गीकरण है। तो विभिन्न समाजशास्त्रियों ने सहयोग का वर्गीकरण भिन्न भिन्न प्रकार से किया है, जिससे निम्नवत प्रस्तुत किया जा सकता है। फर्स्ट है आपका ग्रीन का वर्गीकरण। ग्रीन ने तीन प्रकार के सहयोग का वर्णन किया है। कितने प्रकार का किया है ग्रीन ने? तीन प्रकार का। तो सबसे पहले है प्राथमिक सहयोग। ऐसे सहयोग में व्यक्ति अपना स्वार्थ समूह के साथ घुला मिला देता है, ठीक है ना। ऐसे सहयोग में व्यक्ति क्या करता है, व्यक्ति का जो अपना मतलब स्वार्थ जो होता है वो समूह के साथ वो क्या करता है, घुला मिला लेता है।
इस प्रकार ऐसे सहयोग में व्यक्ति समूह की सुख समृद्धि के लिए ऊंचे से ऊंचे त्याग करता है। इसमें क्या करता है व्यक्ति जो है वो समूह के सुख सम, सुख समृद्धि के लिए क्या करता है, वो ऊंचे से ऊंचे त्याग करता है। ठीक है, परिवार, मित्र मंडली आदि समूहों में इसी प्रकार के सहयोग देखने को मिलते हैं। ये जो सहयोग देखने को कहाँ मिलते हैं हमारे, मतलब परिवार में मिलते हैं या मतलब मित्र मंडली मंडली में मिलते हैं। सेकंड है आपका द्वितीयक समूह सहयोग। इस प्रकार के सहयोग में व्यक्ति निस्वार्थ भाव से सहयोग नहीं करता। ठीक है ना, द्वितीय सहयोग में क्या करता है, जो व्यक्ति है वो निस्वार्थ भाव से इसमें सहयोग नहीं करता, वह सहयोग करता है केवल अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए। ठीक है ना, इस प्रकार के सहयोग को औपचारिक सहयोग भी कहा जाता है। ऐसे सहयोग को क्या कहा जाता है, औपचारिक सहयोग भी कहा जाता है। आधुनिक समाजों में इसी प्रकार का सहयोग देखने को मिलता है। मतलब आधुनिक समाज की अगर हम बात करें तो आधुनिक समाज में कैसा मतलब सहयोग देखने को मिलता है हमारे लिए, औपचारिक सहयोग देखने को मिलता है या द्वितीय सहयोग जिसे हम कह सकते हैं। थर्ड है आपका तृतीय सहयोग। जब बदली हुई परिस्थितियों में व्यक्ति अनुकूलन करने की दृष्टि से सहयोग करता है, मतलब जब मतलब परिस्थिति आपकी बदली हुई है तो व्यक्ति क्या करता है, व्यक्ति अनुकूलन करने की दृष्टि से सहयोग करता है, तो इस प्रकार के सहयोग को तृतीय सहयोग <clears throat> कहा जाता है। वास्तविकता तो यह है कि इस प्रकार का सहयोग जो है वो संघर्ष डालने के लिए किया जाता है। इस प्रकार का सहयोग कब किया जाता है, मतलब संघर्ष डालने के लिए किया जाता है तृतीय सहयोग के बाद। सेकंड है आपका मैकाइवर तथा पेज का वर्गीकरण। तो मैकाइवर तथा पेज ने दो प्रकार के सहयोग का उल्लेख किया है। सबसे पहला है आपका प्रत्यक्ष सहयोग। प्रत्यक्ष सहयोग में क्या है, दो या दो से अधिक व्यक्तियों के साथ मिलजुल कर समान कार्य करने को प्रत्यक्ष सहयोग कहा जाता है। प्रत्यक्ष सहयोग किसे कहा जाता है कि दो या दो से अधिक व्यक्तियों व्यक्तियों के साथ मिलजुल कर समान कार्य करने के लिए क्या कहा गया, उन्होंने प्रत्यक्ष सहयोग कहा जाता है। जैसे एक साथ खेलना हो गया, एक साथ पढ़ना हो गया, एक साथ बाजार जाना है आदि क्या है, ये आपके सब प्रत्यक्ष सहयोग के उदाहरण हैं। सेकंड है आपका अप्रत्यक्ष सहयोग। जब विभिन्न व्यक्ति विभिन्न कार्य करते हुए समान उद्देश्य की पूर्ति करते हैं, मतलब जब विभिन्न व्यक्ति मतलब बहुत से व्यक्ति जो हैं वो विभिन्न कार्य करते हुए मतलब बहुत से कार्य करते हुए समान उद्देश्य की पूर्ति करते हैं तो उसे अप्रत्यक्ष सहयोग कहा जाता है। उदाहरण के लिए जैसे श्रम विभाजन पर आधारित कार्य अप्रत्यक्ष सहयोग ही है। साइकिल के कारखाने कारखाने में व्यक्ति जो है साइकिल बनाने के उद्देश्य से श्रमिक भिन्न भिन्न कार्य करते हैं, जो अप्रत्यक्ष सहयोग को स्पष्ट करता है या प्रकट करता है। थर्ड है आपका आगबर्न का वर्गीकरण। आगबर्न ने सहयोग का निम्नलिखित वर्गीकरण वर्गीकरण प्रस्तुत किया है। तो आगबर्न के अनुसार देखते हैं, इन्होंने फर्स्ट कहा कि सामान्य श्रम।
जब व्यक्ति एक सा कार्य करने में साथ साथ प्रयत्न करते हैं, क्या कहा इन्होंने कि जब व्यक्ति एक सा कार्य करने में साथ साथ प्रयत्न करते हैं तो उनके सहयोग को सामान्य श्रम का सहयोग कहा जा सकता है। इसका फर्स्ट है सामान्य श्रम का मित्रवत सहयोग। जब सामान्य श्रम का सहयोग दूसरों की उपस्थिति में केवल आनंद प्राप्त करते, ठीक है ना, आनंद प्राप्त करने या मनोरंजन की दृष्टि से किया जाता है तो उसे मित्रवत सहयोग कहा जाता है। उदाहरण के लिए इराकन जनजाति की महिलाएं अकेले ही खेती की देखभाल करती हैं, परंतु पुरुष इस कार्य में इसलिए सहयोग करते हैं कि दोनों की उपस्थिति में यह कार्य आनंदप्रद हो जाता है। बी है हमारा सहायक श्रम। जब लोग एक दूसरे को इसलिए सहयोग देते हैं क्योंकि वे अकेले उस कार्य को नहीं कर सकते, तो ऐसे सामान्य सहयोग को सहायक श्रम कहा जाता है। ऐसे मतलब सहयोग को क्या कहेंगे हम? सामान्य श्रम कहेंगे, मतलब सहायक श्रम कहेंगे। उदाहरण के लिए जैसे दलदल में फंसी गाड़ी को निकालने के लिए अनेक व्यक्तियों का धक्का लगाना क्या है? हमारा सहायक श्रम है। सेकंड है आपका विभिन्न श्रमों का एकीकरण। इस प्रकार के सहयोग में सबका उद्देश्य एक होता है, लेकिन इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए विभिन्न व्यक्ति भिन्न भिन्न प्रकार का श्रम करते हैं। मतलब विभिन्न श्रमों का एकीकरण क्या कह रहा है कि एक प्रकार के सहयोग में सबका उद्देश्य एक होता है, लेकिन इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए विभिन्न व्यक्ति भिन्न भिन्न प्रकार का श्रम करते हैं। जैसे आपका राज है, मजदूर है, लोहार है, बढ़ई आदि का एक इमारत के निर्माण में सहयोग देना इसी प्रकार का सहयोग उदाहरण है। सहयोग के कारण देखते हैं हम लोग। तो सहयोग के निम्नलिखित कारण है। सबसे फर्स्ट है आपका मनोवैज्ञानिक आवश्यकता। बालक के व्यक्तित्व के विकास में सहयोग एक मनोवैज्ञानिक आवश्यकता है। बालक एक सामाजिक व्यक्ति का रूप तभी ले सकता है जबकि उसकी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए माता पिता, बुजुर्ग एवं अन्य लोग सहायता करें, ठीक है ना। सहयोग के अभाव में बालक में हीनता, ईर्ष्या, घृणा आदि भावना उत्पन्न हो जाती हैं और ऐसी स्थिति में वह सामाजिक मूल्य, रीति रिवाज, धर्म कर्म आदि के बारे में कुछ भी नहीं सीख पाता। सेकंड पॉइंट है हमारा सामाजिक आवश्यकता। मनुष्य की अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए दूसरों का सहयोग करना पड़ता है, क्योंकि कोई भी मनुष्य अकेले अपनी समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर सकता। उदाहरण के लिए कॉलेज का घंटा बजने के बाद विद्यार्थी अपनी अपनी कक्षाओं में चले जाते हैं, राशन की दुकान पर भीड़ होने पर लाइन लगाते हैं। इस प्रकार स्पष्ट है कि सहयोग एक सामाजिक आवश्यकता है।
इसके बाद में सामाजिक जीवन में सहयोग का महत्व एवं उपयोगिता। तो सहयोग वह प्रक्रिया है जो समाज में एकीकरण का संगठन उत्पन्न करती है। संक्षेप में इसके महत्व को निम्न प्रकार स्पष्ट किया जा सकता है। फर्स्ट है आपका कार्य में सुविधा। मिलजुल कर काम करने से कठिन से कठिन कार्य आसानी से संपन्न हो जाते हैं, ठीक है ना। मिलजुल कर कार्य करने से क्या हो जाते हैं, जो कठिन से कठिन कार्य जो होते हैं वो आसानी से संपन्न हो जाते हैं और कार्य में आने वाली बाधाओं का भी सफलतापूर्वक समाधान ढूंढ लिया जाता है। मतलब कार्य में जितनी भी बाधाएं आएंगी, अगर सभी लोग मिलजुल कर कार्य करेंगे तो वो बाधाएं जो होती हैं वो उनका समाधान निकल आता है। इतना ही नहीं, कार्य में सुविधा के साथ साथ समय की भी बचत होती है, ठीक है। सेकंड पॉइंट है आपका एकता की भावना का विकास। साथ साथ कार्य करने से व्यक्तियों में हम भावना का पनपना स्वाभाविक है, ठीक है ना। हम भावना मतलब बी फीलिंग, इस इंग्लिश में हम भावना को क्या कहेंगे हम, बी फीलिंग के पनपने से व्यक्तियों के परस्पर संबंध पर्याप्त घनिष्ठ व मित्रतापूर्ण हो जाते हैं, ठीक है ना। एक एकता की भावना का विकास के लिए कह रहे हैं। ये सब परिस्थितियां व्यक्तियों में निश्चित तौर पर एकता की भावना विकसित करती है। थर्ड पॉइंट है हमारा आर्थिक क्षेत्र में पर्याप्त उपयोगी। आर्थिक क्षेत्र में सहयोग पर्याप्त उपयोगी तथा महत्वपूर्ण है। व्यक्तियों के सहयोग से वस्तुओं का उत्पादन बड़े पैमाने पर किया जा सकता है और समाज की आवश्यकताओं की पूर्ति की जा सकती है। फोर्थ पॉइंट हमारा ज्ञान में वृद्धि। विभिन्न देशों तथा विशिष्ट व्यक्तियों का सहयोग प्राप्त करके मानवीय ज्ञान में पर्याप्त वृद्धि की जा सकती है और इस प्रकार प्राप्त ज्ञान के आधार पर अनेक रचनात्मक योजनाओं का निर्माण किया जा सकता है। तो ये था आपका लॉन्ग क्वेश्चन, ठीक है। इस क्वेश्चन को सही से तैयार कीजिएगा। Thank you.